Hello friends, welcome to my TET class. Friends, आज हम देखें गणित pedagogy. गणित pedagogy की यह हमारा तीसरा अभ्यास होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं, प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न पहला प्रश्न है कि भिन्नों की संकल्पना का परिचय कराने के लिए एक अध्यापक प्रारंभ कर सकता है, वो कौन सा? अगर भिन्न आप पढ़ाना चाहते हैं तो सबसे पहला पॉइंट आप क्या लेंगे? देखिए, पहला ऑप्शन दिया है कि भिन्न विभिन्न भिन्नों के अंश और हर की पहचान कराना, एक संख्या रेखा पर भिन्न को ज्ञात करना, भिन्नों को ए अपन बी के रूप में लिखकर, या फिर दिया है उनके आसपास की वस्तुओं को भिन्नात्मक भागों में पहचान कराकर। जब आप फर्स्ट टाइम भिन्न पढ़ाएंगे तो आपको ये एक वस्तु लेंगे और उसके पार्ट के रूप में आप भिन्न को समझाएंगे, तदुपरांत उसका एक क्रम बनेगा, उस क्रम से आप आगे जाएंगे और एक बटे दो, तीन बटे चार, पाँच बटे छः के रूप में उसे दिखाएंगे। तो यहाँ आपका यही होगा कि क्योंकि देखिए बच्चे के आसपास जो है उससे ही कंपेयर करके उसको वो चीज़ें समझानी चाहिए, तो इसलिए ऑप्शन चार आपका यहाँ पर सही है कि उसके आसपास की वस्तुओं के भिन्नात्मक भागों की पहचान कराकर आप भिन्न का ज्ञान उन्हें देंगे। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न जो है वो 2016 के एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। प्रश्न है आपका कि निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है। संख्या नौ के बाद देखिए जो ऑप्शन गलत होगा उसे वहीं पे टिक मार दीजिए, क्योंकि ये क्लियर नहीं है कि वो ऑप्शन गलत ही हो, हो सकता है सही हो जाए। ऑप्शंस के हिसाब से आप टिक करते चले जाइए कि संख्या नौ के बाद शून्य का परिचय दिया जाना चाहिए, पॉइंट सही लग रहा है, ठीक है, देखते हैं, हो सकता है गलत भी हो। स्थानीय मान सिखाते समय शून्य का परिचय दिया जाना चाहिए, ये भी सही लग रहा है। पढ़ाई जाने वाली प्रथम संख्या शून्य होनी चाहिए, ये नहीं लग रहा है, ये ऑप्शन गलत है आपका। आगे देखिए, बच्चों में संख्या ज्ञान विकसित होने के बाद शून्य का परिचय दिया जाना चाहिए, ये भी पॉइंट सही लग रहा है। देखिए यहाँ पे नहीं शब्द नहीं है, अगर नहीं शब्द होता तो वो इस तरफ इंगित कर देता, लेकिन नहीं शब्द न होकर आपके तीन ऑप्शन अभी भी आपको सही लग रहे हैं। ऐसी कंडीशन में क्या करेंगे? देखिए मूल चीज़ क्या है, संख्या अगर नौ संख्या तक पढ़ा दे उसके बाद शून्य का परिचय देंगे, या फिर वही बात यहाँ पर उसी बात को दोहराया गया है, तो ये दोनों पॉइंट लगभग एक ही जैसा है। बचता है आपका दूसरा पॉइंट दिया है कि स्थानीय मान, शून्य का खुद का कोई वजूद नहीं है, जब उसे स्थानीय मान के रूप में रखेंगे तभी उसको समझ पाना पॉसिबल होगा। तो यहाँ दिया है कि स्थानीय मान सिखाते समय शून्य का परिचय दिया जाना चाहिए, इसलिए आपका ऑप्शन दो यहाँ पर सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न यहाँ पर दिया है कि एक रचनात्मक कक्षा में शिक्षकों को निम्न में से क्या नहीं करना चाहिए। यहाँ पे नहीं ऑप्शन में आ गया है आपके प्रश्न में। ऑप्शंस देखिए, विद्यार्थियों को प्रश्नों के हल ढूंढने के लिए अपनी नीतियां विकसित करने देना, ये पॉइंट सही है। विद्यार्थी स्वयं से प्रश्नों के हल ढूंढे ये करता है तो वो उसके अंदर क्रिएटिविटी, उसके भाव, वो अधिगम को दिखा रहा है। अगला पॉइंट है कि विद्यार्थियों को सूत्र रटने के लिए कहा जाए, ये पॉइंट आपको गलत लग रहा है कि सूत्र रटने के लिए शिक्षक नहीं कहेगा, उसे समझाएगा, उसी बेस पे सवालों को हल करवाएगा ताकि वो आपके दिमाग में बैठ जाए। अगला देखिए, ऐसी परिस्थितियां बनाना जिसमें विद्यार्थी हल खोजने में प्रवृत्त हो, ये भी पॉइंट सही है। विद्यार्थियों को गणितीय साधनों के अपने अर्थ बनाने देना, जो साधन है उसके बेस वो अपना अर्थ बनाए उसी के हिसाब से चले, तो ये पॉइंट भी सही है। देखिए यहाँ पे एक पॉइंट गलत आया है और जो नहीं शब्द है वो इसी पॉइंट को इंगित कर रहा है, यानी कि क्या नहीं करना चाहिए, तो विद्यार्थियों को सूत्र रटने के लिए कहना नहीं चाहिए। तो आपका प्रश्न के हिसाब से ऑप्शन यहाँ पर सही है। अगला प्रश्न देखिए, ये प्रश्न भी आपका 2016 के एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। यहाँ पे प्रश्न है कि प्राथमिक स्तर पर गणित की पहेलियाँ मदद करती है। अगर बच्चों को आप गणितीय पहेली करवाते हैं तो वो किस चीज़ में मदद करती है? कक्षा के प्रतिभा संपन्न विद्यार्थियों की पहचान के लिए प्रतिभा संपन्न, ठीक है, पॉइंट पे गौर कीजिएगा। और दिया है दूसरा है कि विद्यार्थियों को मनोरंजन प्रदान करने में, मनोरंजन के लिए हम स्कूल के अंदर जो भी क्रिएटिविटी होती है वो कहीं ना कहीं अधिगम को लेकर होती है। हालांकि अधिगम के मनोरंजन के थ्रू ही वो अधिगम होता है, लेकिन होता है, लेकिन मात्र मनोरंजन नहीं होता, इसलिए ऑप्शन दो आपका यहाँ पे कट गया। समस्या सुलझाने के कौशल को परखने में, ये भी नहीं क्योंकि वो समस्या नहीं है पहेलियाँ, ये मनोरंजन को थ्रू लेकर अधिगम ही है। चौथा है समस्या सुलझाने के कौशल को प्रोत्साहित करने में, पहेलियों में जो पहेलियाँ होती हों उसमें कहीं ना कहीं एक समस्या छिपी होती है, उसी को ढूंढना होता है। तो कहा जा रहा है कि यहाँ समस्या सुलझाने के कौशल को, वो कौशल उनके अंदर विकसित किया जाता है ताकि उन पहेलियों को सॉल्व करे, उस समस्या को वो सॉल्व करे। तो यहाँ पे आपका पहला है कि कक्षा के प्रतिभा संपन्न विद्यार्थियों को पहचान के लिए, तो पहचान के लिए नहीं होता, वरन किस लिए होता है कि चौथा ऑप्शन है कि समस्या सुलझाने के कौशल को प्रोत्साहित करने के लिए। अगला प्रश्न देखिए, जो आपके केवीएस एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। यहाँ दिया है कि कक्षा पाँच में गणित के पीरियड में वाद विवाद रखा गया, वाद विवाद करवाया जा रहा है, किस पॉइंट पर करवाया जा रहा है? शून्य सबसे अधिक प्रभावशाली संख्या है। और अब पूछा प्रश्न क्या है? प्रश्न यह है कि यह क्रियाकलाप बच्चों को प्रोत्साहित करता है। अब वो पॉइंट दिए है, उस पॉइंट पे आपको बताना है कि किस क्रियाकलाप के लिए बच्चों को प्रोत्साहित कर रहा है ये पॉइंट। वह संख्याएं लिखने में जिनमें शून्य हो, वह समस्या हल करने में जिन संख्या के अंत में शून्य हो, मित्रों के सहयोग देने में और विश्लेषण और संप्रेषण में। देखिए ये ध्यान दीजिए प्रश्न में, ये पॉइंट आपको विचलित कर सकता है, लेकिन ये यहाँ से लोग भ्रम में पड़ जाएंगे। लेकिन प्रश्न यहाँ पे एक पॉइंट और दिया है कि कौन सा मैथ का पीरियड है, क्या करवाया जा रहा है, वाद विवाद। तो वाद विवाद का मतलब होता है आपस में बोलना, संप्रेषण करना, और उस पॉइंट को, यानी कि ये जो पॉइंट है आपका शून्य सबसे अधिक प्रभावशाली संख्या का विश्लेषण करना। तो ऑप्शन चार देखिए कि विश्लेषण और संप्रेषण के लिए बच्चों को प्रोत्साहित करता है, ऑप्शन चार आपका यहाँ पर सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, गणित सप्ताह किसके द्वारा विद्यालयों में लागू किया गया है? आईसीएसई, यूपीएससी, सीबीएसई और कोई नहीं। तो जो गणित सप्ताह मनाया जाता है वो सीबीएसई के द्वारा लागू किया है। हर विद्यालयों में ये एक सप्ताह के रूप में मनाया जाता है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पर कि निम्नलिखित में कौन सी विधि देखो, सुनो और समझो, देखिए पॉइंट घेर लीजिए, सिद्धांत पर आधारित है। देखो, सुनो और समझो। प्रयोगशाला विधि, प्रयोगशाला विधि में करने की विधि है, यहाँ पे करने के लिए कोई पॉइंट नहीं दिया, इसलिए ये ऑप्शन गलत हो गया। प्रदर्शन विधि, प्रदर्शन में हम देखते हैं जो एक्टिविटीज़ हो रही है उनसे अगर रिलेटेड कोई बात है कहने सुनने के लिए तो वो हम सुनते भी हैं और उसको समझते भी हैं, तो ये पॉइंट हो सकता है। लेकिन आगे देखिए व्याख्यान विधि, व्याख्यान विधि में देखने के लिए कुछ नहीं होता। उप-, उपयुक्त सभी, तो उपयुक्त सभी तो नहीं होगा, इसलिए ये पॉइंट गलत है। तो आपका प्रदर्शन विधि यहाँ पे जिसमें आप देखेंगे, उस चीज़ को सुनेंगे और देखकर सुनकर ही उस चीज़ को समझेंगे, तो ऑप्शन दो आपका यहाँ पर सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पे कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 सिफारिश करता है कि प्राथमिक स्तर पर गणित की शिक्षा का केंद्र होना चाहिए। यानी कि गणित की शिक्षा अगर आप दे रहे हैं तो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के हिसाब से क्या होनी चाहिए। और ये प्रश्न आपका केवीएस एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। गणित के अमूर्त विचार जानना पॉइंट गलत है, ये भी नहीं है। कक्षा कक्ष में की गई पढ़ाई को विद्यार्थियों के दैनिक जीवन में जोड़ने में सहायता करना, यही इसका सबसे बेस्ट पॉइंट है जो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा ने रखी है। तो यहाँ पे ऑप्शन दो आपका सही। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न यहाँ पे है कि एक, ये एक संख्या है, एक के संबंध में निम्न में कौन सा कथन असत्य है। आपके ऑप्शन देखिए, ऑप्शन एक है कि एक यानी कि संख्या एक एक विषम संख्या है, सही पॉइंट है ये। न तो भाज्य न अभाज्य, ये भी सही है। एक सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या है, ये भी सही है। और दिया है एक सबसे छोटी पूर्ण संख्या है, तो यही गलत है। ऑप्शन चार आपका यहाँ पे प्रश्न के हिसाब से आंसर आपका चार हुआ। देखिए एक के संबंध में तीनों पॉइंट सही है, ये पॉइंट आपके याद होने चाहिए। चलिए अगला प्रश्न देखें, और ये इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है। बच्चों की सीखने संबंधी कठिनाइयों को दूर करने के लिए किए जाने वाले शिक्षण को कहते हैं, क्या कहते हैं? सूक्ष्म शिक्षण या उपचार क्रियात्मक या अनुसंधान या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए कठिनाइयों को जानने के बाद जब उन कठिनाइयों को दूर किया जाता है तो वो उपचार क्रियात्मक के अंतर्गत आते हैं या उपचारात्मक शिक्षण के अंतर्गत आते हैं। तो ये आपका ऑप्शन दो यहाँ पर सही है। तो फ्रेंड्स आज के लिए केवल इतना ही, अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।